Hello guys, welcome to Pepcoding's YouTube channel. आज हम अपने pointers in C plus plus series का पहला मॉड्यूल देखने वाले हैं। उसमें हम देखेंगे पॉइंटर्स के बेसिक्स, आखिरकार पॉइंटर्स होते क्या हैं। पॉइंटर्स को देखने से पहले हम क्या देखने वाले हैं कि एक्चुअल में किसी भी लैंग्वेज में अगर हम एक वेरिएबल बनाते हैं, लेट सपोज इंटीजर टाइप का वेरिएबल बनाते हैं हम, तो हम लिखते हैं इंट। हम अभी c++ कर रहे हैं तो इंट लिखा, वेरिएबल का नाम लिखो। अब लेट सपोज अब वेरिएबल का नाम ले लेते हैं आंसर। अब इस आंसर में कुछ वैल्यू स्टोर करते हैं। लेट सपोज हम इस वेरिएबल में फाइव वैल्यू स्टोर कर रहे हैं, तो इस एक लाइन से क्या हुआ होगा, एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बना, उस वेरिएबल का नाम हुआ आंसर, उसमें स्टोर हो गया फाइव। तो अब इस चीज़ को मेमोरी में कैसे दिखाएंगे, स्टैक जो बनी होगी, क्योंकि जो आंसर है वो प्रिमिटिव डेटा टाइप है, तो जो रैम है, रैम में जो प्रोसेस की स्टैक बनी होगी उस स्टैक में ये आंसर वेरिएबल स्टोर होएगा। अब आंसर वेरिएबल क्योंकि इंटीजर टाइप का है तो चार बाइट्स मिली होंगी इस आंसर वेरिएबल को, इस आंसर वेरिएबल को चार बाइट्स मिली। लेट सपोज जो चार में से पहली बाइट है, क्योंकि रैम हमारी बाइट एड्रेसेबल होती है, तो इस पहली बाइट का एड्रेस हो गया लेट सपोज फोर के, तो अगली बाइट का एड्रेस हो जाएगा फोर के प्लस वन, उससे अगली का फोर के प्लस टू, उससे अगली का फोर के प्लस थ्री। तो अब हमारी जो इंटीजर टाइप का जो ब्लॉक मिला हमें आंसर वेरिएबल के लिए, उसका जो पहला एड्रेस था फोर के, तो हम अगर कभी भी आंसर लिखते हैं, आंसर को प्रिंट करते हैं, तो फोर के पर जो फाइव पड़ा होगा वो कैसे पड़ा होगा, फाइव डेसिमल फॉर्मेट जो फाइव है वो पहले तो बाइनरी में कन्वर्ट होने वाला होगा, तो कन्वर्ट होने के बाद लास्ट में वन जीरो वन यानी फाइव, फाइव स्टोर होएगा। अब फाइव आगे जीरोस अपेंड हो जाएंगे, बेसिकली पूरे के पूरे चार बाइट्स यानी बत्तीस बिट में हमारा फाइव स्टोर होने वाला है। तो ये जो होगा एक्चुअल में मेमोरी में इस तरह का कुछ दिख रहा होगा आंसर वेरिएबल। अब जब भी हम लिखते हैं इस आंसर वेरिएबल को सी आउट करवाते हैं यानी प्रिंट करवाते हैं, तो क्या हो रहा होगा, तो हमें कैसे पता लगेगा कि आंसर वेरिएबल फोर के पर जाकर स्टोर है। तो इंटरनली हमारे प्रोग्राम ने एक सिंबल टेबल बनाई, सिंबल टेबल। उस सिंबल टेबल में हुआ क्या, वहां पर हमें क्या स्टोर हो गया, आंसर वेरिएबल कहाँ जाके स्टोर है, वो स्टोर है फोर के पर, और वो आंसर वेरिएबल है किस टाइप का, वो इंटीजर टाइप का है। ये सिंबल टेबल में स्टोर हो गया। तो हम जब भी लिखेंगे सी आउट आंसर, इससे क्या होएगा, आंसर पहले देखेंगे कहाँ स्टोर है, वो स्टोर है फोर के पर, फोर के पर जाके उस वैल्यू को डिकोड कर देंगे, मतलब यहाँ पर जो भी चार बाइट्स में पड़ा होगा वो डिकोड हो जाएगा, दैट इज फाइव प्रिंट होने वाला है। तो एक बार इसको कर भी लेते हैं कोड। हमने एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बनाया, उसमें वैल्यू डाल दी पाँच और इस वैल्यू को प्रिंट करवा रहे हैं, तो इससे फाइव प्रिंट होने वाला है।
फाइव प्रिंट हो गया। अब मैं आपसे पूछता हूँ, क्या c++ में ऐसा कोई तरीका है कि जहाँ पर ये इंटीजर वेरिएबल स्टोर करा गया है दैट इज़ फोर के, वो हमें मिल जाए? और इसका आंसर है हाँ है। और वो तरीका क्या है? इस फोर के को गेट करना, यानी वेरिएबल का एड्रेस निकालना। किसी भी वेरिएबल का एड्रेस निकालना हो तो हम क्या लिखते हैं, AddressOf Operator का यूज करते हैं। इस ऑपरेटर का नाम है AddressOf Operator. किसका एड्रेस निकालना है? आंसर वेरिएबल का एड्रेस निकालना है, तो AddressOf आंसर अगर हम इसको प्रिंट करेंगे तो हमें ये फोर के मिल जाएगा। तो एक बार चला के देख लेते हैं। तो जो भी एड्रेस होगा इस आंसर वेरिएबल का, वो हमें AddressOf आंसर लिखने से मिलने वाला है। अब मैं पहले प्रिंट करवाऊँ उससे पहले बता देता हूँ, ये जो एड्रेस होगा फोर के, ये किस फॉर्मेट में प्रिंट होने वाला है? ये इसकी हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में प्रिंट होने वाला है। इसका जो हेक्साडेसिमल इक्विवेलेंट होगा वो इसका प्रिंट होने वाला है। और हेक्साडेसिमल इक्विवेलेंट प्रिंट कैसे होएगा? बेसिकली चार्ट में हमें जीरो एक्स मिलेगा, मतलब अपेंड होगा ये जीरो एक्स से, और वहां पर आगे एड्रेस आ रखा होगा। तो जो भी प्रिंट होएगा वो address in hexadecimal format print होने वाला है। ये हेक्साडेसिमल फॉर्मेट एक बार मैं एंडल लगा देता हूँ यहाँ पर, एंडल यानी न्यू लाइन लगा दिया। अब अगली लाइन में एड्रेस प्रिंट हो गया। स्टार्टिंग में क्या देख पा रहे हो आप? स्टार्टिंग में देख पा रहे हो जीरो एक्स। इसका क्या मतलब है? ये जो पूरा एड्रेस है ये हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में है। इसमें क्या क्या देख पा रहे हो आप? जीरो से लेकर नाइन डिजिट्स हैं। और क्या है इसमें? इसमें ए हो सकता है, इसमें बी हो सकता है, इसमें सी हो सकता है, इसमें डी हो सकता है, इसमें ई हो सकता है, इसमें एफ हो सकता है। ए का मतलब होता है टेन, बी का मतलब होता है इलेवन, सी का मतलब ट्वेल्व, डी का मतलब थर्टीन, ई का मतलब फोर्टीन, एफ का मतलब फिफ्टीन। यानी इन टोटल जीरो से नाइन यानी दस डिजिट्स, और ए से लेकर एफ यानी छः और डिजिट्स। तो टोटल सिक्सटीन बेसिकली बेस हो गया हमारा हेक्साडेसिमल। तो hexadecimal is nothing but sixteen base equivalent of our decimal number system. तो ये जो एड्रेस प्रिंट हो रहा है ये हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में हो रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है भाई, हम एक आंसर वेरिएबल हमने बनाया, उसकी जो वैल्यू थी वो हमने प्रिंट करवा दी, उसका जो एड्रेस था फोर के वो हमने प्रिंट करवा दिया यूजिंग AddressOf Operator. अब क्या इस एड्रेस को किसी जगह पर स्टोर कर सकते हैं हम? क्या हम फोर के किसी वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं? और c++ में उसका आंसर है yes, this four K can be stored in a variable which is known as pointer. तो पॉइंटर है क्या? Pointer is nothing but a variable which can store the addresses of another variables. तो पॉइंटर क्या स्टोर कर रहा होगा? ये एड्रेस फोर के स्टोर कर रहा होगा। यानी अगर मैं एक पॉइंटर बनाऊं, लेट सपोज पॉइंटर का नाम रख दूं पीटीआर। अभी यहाँ पर डेटा टाइप लिखा नहीं है मैंने, एज्यूम कर लो पॉइंटर बना रहे हैं हम पीटीआर नाम का, उसमें क्या स्टोर कर रहे हैं? ये एड्रेस, यानी AddressOf आंसर स्टोर कर रहे हैं।
तो इससे होगा क्या, ये जो पॉइंटर होगा पीटीआर नाम का, उसमें एड्रेस ऑफ आंसर यानी फोर के स्टोर हो जाएगा। अब बात क्या आती है कि ये पॉइंटर बनाए किस तरह। तो देखो जो आंसर वेरिएबल है वो है इंटीजर टाइप का, तो जो पॉइंटर होगा ना वो किस वैल्यू को पॉइंट कर रहा है, उसके पे जो एड्रेस पड़ा है, पॉइंटर में जो एड्रेस पड़ा है वो किस टाइप का पड़ा है, वो पड़ा है एक इंटीजर टाइप का एड्रेस। ये जो एड्रेस है फोर के, ये क्या स्टोर कर रहा है, एक इंटीजर स्टोर कर रहा है। तो हम क्या बोलेंगे, ये जो पॉइंटर होगा ना ये एक इंटीजर टाइप की वैल्यू को पॉइंट करने वाला पॉइंटर होगा। तो यहाँ पर पॉइंटर ना लिखकर हम जो डिक्लेयर करते समय क्या लिख रहे होंगे, हम एक ऐसे सिंटैक्स लिख रहे होंगे कि ये जो पॉइंटर बना है पीटीआर नाम का, ये एक इंटीजर टाइप की वैल्यू को पॉइंट कर रहा है। तो ऐसा सिंटैक्स c++ में हम कैसे लिख सकते हैं, बेसिकली इंट स्टार। इससे क्या मिल जाएगा हमें, इससे पता लग जाएगा कि जो पीटीआर नाम का पॉइंटर हमने बनाया है वो किसको पॉइंट कर रहा है, वो एक इंटीजर वैल्यू को पॉइंट कर रहा है। तो int star PTR equals to ampersand answer. इस लाइन से क्या बन जाएगा, एक पॉइंटर बन जाएगा और वो किसको पॉइंट कर रहा होगा, आंसर वेरिएबल के एड्रेस को। एक इंटीजर टाइप का पॉइंटर बनाया तो यहाँ पे स्टार लगा दिया, एस्ट्रिक लगा दिया। अब अगर इस पॉइंटर को प्रिंट करें तो आपके अकॉर्डिंग क्या प्रिंट होना चाहिए, यहाँ पर मैं हैंडल लगा देता हूँ ऊपर भी। तो जो वैल्यू स्टोर कर रहा है पॉइंटर हमारा, that is address of answer, तो जो एड्रेस ऑफ आंसर में प्रिंट होएगा वही पीटीआर में प्रिंट होएगा। पॉइंटर एक्चुअली स्टोर क्या कर रहा है, एड्रेस ऑफ आंसर वेरिएबल। तो एक बार रन करके देखते हैं इसको। तो जो एड्रेस प्रिंट हुआ एड्रेस ऑफ आंसर में, वही प्रिंट हो गया पीटीआर में। तो PTR is equivalent to address of answer. तो पीटीआर में एक बेसिकली हमने एक बॉक्स बनाया पीटीआर वेरिएबल को स्टोर करने के लिए। पीटीआर वेरिएबल को स्टोर करने के लिए एक डब्बा बनाया, उस डब्बे का नाम है पीटीआर। उसमें क्या स्टोर है, ये फोर के स्टोर्ड है, फोर के स्टोर्ड है। बेसिकली ये जो एड्रेस है फोर के इंटीजर टाइप का, ये स्टोर्ड है। अब मैं बोल रहा हूँ अगर पीटीआर भी आपने एक डब्बा बनाया है, यानी पीटीआर को भी मेमोरी एलोकेट करी है, तो उसका खुद का भी तो एड्रेस होगा कुछ। जो ये पीटीआर है इसका खुद का भी एड्रेस होगा, तो वो एड्रेस क्या होगा, लेट सपोज सिक्स के। पीटीआर कहीं पर तो स्टोर हुआ होगा ना मेमोरी में, तभी तो हम बोल रहे हैं कि हम इस एड्रेस को स्टोर करवा पा रहे हैं एक पीटीआर नाम के वेरिएबल में। तो जो इसका एड्रेस होगा लेट सपोज वो है सिक्स के। अब क्या हम सिक्स के प्रिंट कर सकते हैं? मेरा आंसर है यस। कैसे? एड्रेस ऑफ पीटीआर से। एड्रेस ऑफ पीटीआर से क्या प्रिंट हो जाएगा, जो पीटीआर का एड्रेस होगा, जो पॉइंटर का एड्रेस होगा, वो प्रिंट होने वाला है। तो अगर मैं लिखूं C out address of PTR, तो इससे क्या प्रिंट हो जाएगा, जहां पर भी हमारा पॉइंटर बना होगा उस मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस प्रिंट होने वाला है। तो अब देख भी लो, एक बार मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ तो ये जो एड्रेस है, लास्ट वाला जो एड्रेस है, ये ऊपर वाला एड्रेस है अलग है, क्योंकि ये पॉइंटर का एड्रेस है और ये जो वेरिएबल का एड्रेस, आंसर वेरिएबल का एड्रेस है, वो है ये। तो एड्रेस ऑफ पॉइंटर लिखने का क्या मतलब हो गया, पॉइंटर जहाँ पे बना है उस मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस। सही भी है ये बात। अच्छा, अब दूसरी चीज आ रही है, पहला ऑपरेटर हमने सीख लिया AddressOf Operator. दूसरा ऑपरेटर, दूसरा ऑपरेटर होता है Dereferencing Operator यानी एस्ट्रिक। तो अभी ये यूज कब आता है? लेट सपोज हमने एक पॉइंटर बनाया, उसमें हमने आंसर वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर लिया, लेकिन क्या अब इस पॉइंटर के थ्रू, इस पीटीआर के थ्रू क्या हम जो 4K पर वैल्यू पड़ी है उसको किसी तरह एक्सेस कर सकते हैं? दोबारा रिपीट करता हूँ, क्या हम जो पॉइंटर वेरिएबल है पीटीआर नाम का, उस पर जो एड्रेस पड़ा है 4K, क्या हम इस पॉइंटर के थ्रू इस 4K पर पड़ी हुई वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं? इसी चीज को बेसिकली पॉइंटर के थ्रू वैल्यू जो एड्रेस है उस पर जो वैल्यू पड़ी है उसको एक्सेस करने के लिए हम Dereferencing Operator, Dereferencing Operator यानी एस्ट्रिक ऑपरेटर। तो अगर हम लिखें सी आउट, मैं प्रिंट करना चाहूँ एस्ट्रिक ऑफ पीटीआर, इससे क्या प्रिंट हो जाएगा? पीटीआर पॉइंटर जो है हमारा, वो जिस भी लोकेशन को पॉइंट कर रहा होगा, वो किस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, वो पॉइंट कर रहा है हमारा 4K को। तो 4K पर जो भी वैल्यू पड़ी होगी वो डी रेफरेंस हो जाएगी, यानी जो भी वैल्यू पड़ी होगी वो प्रिंट होने वाली है। तो एस्ट्रिक पीटीआर से क्या प्रिंट हो जाएगा, जो वैल्यू पड़ी है हमारी आंसर वेरिएबल में, दैट इज 5। तो इस 4K लोकेशन पर जो भी वैल्यू पड़ी है वो प्रिंट होने वाली है। तो एक बार लिख के देख लेते हैं। तो अगर मैं लिखूँ C out of asterisk P T R, तो इससे 5 प्रिंट होने वाला है और 5 प्रिंट हो गया। यानी अभी तक हमने दो चीज़ें सीख ली। पहली बात, एड्रेस ऑफ आंसर लिखना इज इक्विवेलेंट टू पीटीआर लिखना। दूसरी बात, आंसर लिखना, सिर्फ आंसर को प्रिंट करें पहली लाइन में तो 5 प्रिंट हो रहा है, और एस्ट्रिक ऑफ पीटीआर को प्रिंट करें यानी Dereferencing of pointer, pointer पे जो भी एड्रेस पड़ा है उसकी वैल्यू डी रेफरेंस करें तो आंसर को प्रिंट करना या एस्ट्रिक ऑफ पीटीआर को प्रिंट करना is one and the same thing. तो दो इक्विवेलेंसी देख ली हमने, पहला address of answer is equivalent to PTR, दूसरा आंसर को प्रिंट करना is equivalent to asterisk of PTR को प्रिंट करना। तो ये दो ऑपरेटर्स की मदद से हमने ये दोनों चीज़ें देख ली। अब नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के कंटिन्यूएशन में हम क्या देखेंगे कि आखिरकार हमने जो पॉइंटर बनाया इंटीजर टाइप को पॉइंट करने वाला, इसके लिए ये सिंटेक्स क्यों लिखा हमने? हम क्या कोई यहाँ पर इंटीजर छोड़ के कुछ और नहीं कर सकते थे क्या काम? हमें इंटीजर क्यों लिखना पड़ा आखिरकार यहाँ पे? पहली बात तो हमारा बेसिकली इंटीजर स्टार हमने पीटीआर लिखा, इस पर होने वाली है कि हमने इंटीजर क्यों लिखा, और दूसरी बात होएगी इंट स्टार पीटीआर में हमने ये स्टार क्यों लगा दिया, सिर्फ इंट पीटीआर लिख देते उससे काम नहीं चल जाता। तो इन दो बातों पर डिस्कशन करते हुए थोड़ी बहुत प्रैक्टिस और करेंगे अगली वीडियो में, इस मॉड्यूल को कंटिन्यू करते हुए। तब तक के लिए इस वीडियो को एंड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी। अगर कुछ डाउट है तो आप चैट सेक्शन में पूछ सकते हो। तब तक के लिए बाय बाय।